अगर कोई स्थान प्रांट प्रतिष्ठित है तो उसका मतलब है वहाँ एक शक्ती शाली उर्जा है वहाँ आपको अपने पैरों को ऐसे खोल कर नहीं बैठना चाहिए इससे आपको कई तरह के नुक्सान हो सकते हैं खाना भी मैं बता रहा हूँ अगर आप खड़े होकर खाना खाते हैं तो ये कई तरीकों से नकारात्मक है ये सवाल क्लेर ने पूछा है यहाँ ट्रिपल आई से नमस्कारम सद्गुरू हम अपने पैरों को लिंग या दूसरी प्रान प्रतिष्ठित वस्तू या लोगों से दूर क्यों रखते हैं क्या ये बस समान देने के लिए होता है या इसका कोई विग्यानिक आधार भी है तो आजकल वो ऐसा कर रहे हैं कुछ लोग आप जानते हैं पश्चेमी संस्कृतियों में जब आप किसी से मिलते हैं तो आप हाथ मिलाते थे पर अब वाइरस की वज़े से वो चूना नहीं चाहते तो कोई कोहनिया मिला रहा है कोई पैर मिला रहा है तो ऐसा होने लगा है क्लियर आपको निराश होने की जरूरत नहीं है ऐसा होने लगा है लोग एक दूसरे के पैर हिला रहे हैं पर क्यूं अगर कोई उर्जा की स्थेती हो तो आपको हमेशा पाल्थी लगाने के लिए कहा जाता है ना कि उस दिशा में पैर करने के लिए सम्मान वाली बात इसी का एक नया तरीका है इसकी मूल वज़े ये है कि आप अपनी और आती हुई चीजें कई अलग-अलग तरीकों से प्राप्त कर सकते हैं योग के हिसाब से हमें हर चीज जीवन के उचे पहलूओं से प्राप्त करनी चाहिए आप अनहता चक्र जानते हैं जो दो त्रिभुजिया ट्रायांगल का मिलन है उसके नीचे मनी पूरका, स्वाधिश्ठाना और मुलाधार चक्र हैं जो जीवित रहने की प्रक्रिया के विभिन पहलूओं से जुड़े हैं जीवित रहना, बच्चे पैदा करना और जीवन को चलाते रहना सभी जीवन चलाने से संबंधिच चीज़ें यहां पर दो ट्रायंगल एक दूसरे को काटते हैं क्योंकि ये परमानन्द है, ये आत्मग्यान है, ये शक्ती है, ये प्रेम है और ये भाग, दो ट्रायंगल्स यहां मिलते हैं जब कोई जगह प्राण प्रतिष्टित होती है, तो इसका मतलब है वहाँ एक शक्तिशाली उर्जा है, जिसमें आपको रुपांतरित करने की शमता है वो उर्जा हमेशा आप में मौझूद सबसे उची संभावना से आपके अंदर आनी चाहिए अगर आप अपने इस सहसरार से उसे प्राप्त कर सकें तो ये बहुत शांदार होगा इसी वजह से जब भी भारतिया लोग मंदिर में जाते हैं सबसे पहले वो इसको खुला रखना चाहते हैं, वो इसे गीला रखते हैं शक्तिशाली मंदिरों में ध्यान लिंगा में भी उन्हें बताया जाता है लोग खुद को गीला करते हैं, उनका सर गीला होता है क्योंकि वो उमीद करते हैं कि उर्जा यहां प्रवेश करेगी यह नहीं हो पाया, तो यहां की उमीद नहीं हो पाया, तो वो ऐसा करेंगे, इस उमीद में कि यह काम करेगा, कुछ भी नहीं हो पाये, फिर वो ऐसा करेंगे, पर वो यहां नहीं जाना चाहते, क्योंकि यह बस जीवित रहने की प्रक्रियाएं हैं, हम उन्हें बढ़ाना नह जिससे हमारा जीवन विक्सित होगा, सिर्फ किसी और से बहतर जीवन, जीवित रहना काफी है, जीवित रहना जरूरी है, पर किसी दूसरे से बहतर जीना, जीवन का लक्षय नहीं है, यह समय की बरबादी है, क्योंकि आप जो चाहे कर लें, आप हमेशा के लिए जीवित नह रहेंगे तो सिर्फ जीवित रहने की दिशा में बहुत ज़ादा निवेश करना जरूरी नहीं है तो इस वजह से इस पूरी संस्कृती ने इस आयाम को समझा और उन्होंने समाज को एक अलग तरीके से बनाया खेर आज जो आप देख रहे हैं वो इसका बिलकुल बिगड़ा रूप है पर मूल रूप से आज भी मौजूद है कि आप जब भी किसी प्राण प्रतिष्ठे स्थान पर जाते हैं तो आप ऐसे होते हैं क्योंकि आप चाहते हैं कि उर्जा यहां प्रवेश करें आप परमानंद चाहते हैं अगर ना मिल पाए तो कम से कम शान्ती और ज्यान संतोलन और दुनिया में मौजूद हर प्रकार का जहर आप में प्रवेश ना करें ऐसी अजादी होनी चाहिए तो मौल रूप से आप चाहते हैं कि शरीर का उपरी हिस्सा अनहता से उपर उर्जा के लिए खुला हो किसी प्रान प्रतिष्टित स्थान के आगे आप अपने पैरों को ऐसे खोल कर नहीं बैठना चाहते क्योंकि ये आपकी और बिलकुल अलग तरह की उर्जा को अकरशित करेगा और ये आपके लिए बिलकुल अलग तरीके से काम करेगा जो जरूरी नहीं कि आपके लिए फायदे मंद हो इससे आपको अलग-अलग तरीकों से नुक्सान पहुँच सकता है यही वज़य है कि जब ऐसे स्थान पर बैठते हैं जिसे आप शक्तिशाली मानते हैं वहाँ आप हमेशा पालती लगा कर बैठते हैं क्योंकि आप अपने शरीर के निचले हिस्से को बंद करना चाहते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो एक तरह से आप दूसरे इंसान के लिए बंद हैं ना महिलाएं आप ये जानती हैं मान लीजिए कोई आपसे बात कर रहा है मान लीजिए कोई अजनबी आया है एक आदमी आपसे बात कर रहा है क्या आप उससे ऐसे बात करेंगी कुछ माहिलाया आजकल ऐसा कर रही है क्योंकि वे सोचती है इसमें गलत क्या है कुछ भी गलत नहीं है बस आप अपनी और एक खास तरह का ध्याना करशित करेंगी अगर वो आदमी सब्य है तो वो ऐसा करेगा अगर आप भारती हैं तो वरना आप हेलो बोल कर शायद हाथ में लाएंगे और अगर वो अजीब मूड में है तो आप कहेंगी हाई या ना क्योंकि आप जानते हैं शायद आप तारकिक रूप से ना जाने पर आप स्वभाविक रूप से जानते हैं कि किस तरह के हाव भाव आपकी तरफ कैसा ध्याना करशित करेंगे है ना हलो आप जिस भी कल्चर में पले बड़े हो आप स्वभाविक रूप से हमेशा जानते हैं क्योंकि ये शरीर में होता है ये ऐसी चीज नहीं है जो हमारे मन में होती है कुछ चीज़ें शरीर में होती है तो कुछ सभ्यताओं ने बहुत सचेत रूप से मुद्राएं या शरीर के तौर तरीके विकसित किये है कि ये चीज ऐसे करें ऐसे बैठें ये बहुत-बहुत महत्वपोर्ण है खाने के सामने भी मैं बता रहा हूँ जब आप खाने बैठते हैं तब एक अच्छी बात ये होगी कि आपके और आपके शरीर के निचले हिस्सों के बीच एक टेबल हो पर अगर आप बैठ कर खाना खाते हैं और टांगे खुली रखते हैं जैसे कई लोग खड़े होकर खाते हैं अगर आप खड़े होकर खाते हैं तो इसके कई नकारात्मक पहलू हैं क्योंकि आपको समझना होगा कि भोजन की इच्छा सिर्फ आपके मूँ में नहीं है पूरे शरीर में है पूरे शरीर में लोग कहेंगे ओ ये कोई वज्ञानिक सत्य नहीं है क्या मेरी नाभी में या फिर मेरे गुपतांगों में भोजन की इच्छा है हाँ है शायद आप समझ ना पाएं पर शरीर के हर अंग में भोजन की इच्छा है पर उसे इसी मार्ग से गुजरना होगा है ना हलो इसी तरह हमारे शरीर में कई दूसरी लालसाएं हैं और उन्हें भी सही रास्ते से जाना चाहिए तब ही ये जीवन अच्छे से काम करता है वरना आप जीवन को तोड मरोड देंगे तो जब भी आप एक शक्तिशाली रूप देखते हैं तब पालती लगाना बहुत महत्वपूर्ण है और भोजन भी भोजन एक बहुत शक्तिशाली चीज है अगर आप तीन दिन ना खाएं तो आप समझ जाएंगे कि भोजन बहुत शक्तिशाली है ये वाकई बहुत शक्तिशाली है और आप देखेंगे अगर आप 3-5 दिनों तक कुछ ना खाएं तो शरीर की हर कोशिका भोजन के लिए तरसेगी अब अगर यहां खाना हो तो असर बस यहीं नहीं होगा कि मुँँ में पानी आएगा, कई चीज़े होंगी तो यह महत्वपूर्ण है कि जब भोजन आपके सामने आए तो आप पालती लगा कर बैठे हों पर आपने एक और तरीका ढूंड लिया है खुद को टेबल से बचाना ठीक है, अगर वो आपके लिए मददगार है तो पर अगर आपको बहुत भूग लगी है और भोजन पूरे शरीर के सामने है तो यह आपके लिए अच्छा नहीं है भोजन के साथ ऐसा होता है क्योंकि हम भोजन को एक शक्तिशाली साधन मानते हैं जिन प्राण प्रतिष्टे तवस्तों और मनुश्यों में एक तरह की शक्ती है आप कभी भी उनके सामने इस तरह से अपने पैर खोल कर नहीं बैट थे क्योंकि इससे आपके सिस्टम में एक गलत तरह की ऊड़जा जाएगी मैं पूछ रहा हूँ क्या शौच करना अच्छा है हलो मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ हाँ पर शौच आपके शरीर के एक विशेश हिस्से से बाहर आनी चाहिए ये कहीं और से निकले तो भयानक हो जाएगी है ना हलो इसी तरह भोजन एक विशेश तरीके से अंदर जाना चाहिए अंदर जाने वाला भोजन सर्फ भोट एक भोजन नहीं है भोजन कई तरह से आप में जाता है क्योंकि पूरे शरीर में ये काबिलियत है मुझे आपको अपना अनुभव बताना चाहिए जब मैं बिजनस करता था तब हाँ मैं किसी बिजनस समझोते में एक बड़ी सफलता मिली थी तो जहां भी संभव हो मैं हमेशा प्रकरती के बीच रहता था मैं ट्रैकिंग, मोटर साइकलिंग करता रहता था पर मेरा साथी एक बड़िया शहरी लड़का था तो हमने तै किया था कि हमें कैसी जगह जाएंगे जहां एक तलाब हो एक बांध हो और एक बड़ी जील भी और कुछ छोटी पहाणिया हम वहाँ गए और हम सब तैर रहे थे तैरने के बाद भी मैं अपनी तैराकी के कपड़ों में ही था मैंने सोचा मैं पहाडी पर चड़ता हूँ गर्मी के महीने थे सब सूख चुका था तो मैं पहाडी पर चड़ गया अब मैं कभी कभी सोचता हूँ इन दिनों मैं जहां भी जाता हूँ हर किसी के हाथ में पानी की बोतल होती है उस समय मैं दिन रात घूमता रहता था मेरे पास पानी की बोतल कभी नहीं होती थी हम बस ऐसे ही मैनेज करते थे तो मैं पहाडी पर चड़ गया और उस गर्मी में बिना कपड़ों के मुझे बहुत पसीना आने लगा पर आपको पता है मेरी समस्या ये है कि मैं आधे रास्ते से वापिस नहीं मुड़ता तो मैं उपर शिखर तक जाकर फिर नीचे आना चाहता था मैं उपर गया और नीचे आते आते मुझे लगने लगा कि कि मेरी जीब फूल रही है और मेरा दम घुट रहा है मैं इस कदर dehydrated हो रहा था कि मेरी जीब मेरी सांसों में रुकावट बन रही थी मेरी हलत वाग़े खराब थी मुझे पानी की कम से कम कुछ बूंदों की सक्त जरूरत थी मैंने अपना पसीना चाटना चाहा पर कोई फाइदा नहीं हुआ जब मैंने सोचा कि मैं सच मुझ अपनी चेतना खोदूंगा बिहोश हो जाऊंगा तब मैं बस कुछ समय के लिए अपनी आखे बंद करके वहाँ बैट गया तब मुझे हैसास हुआ कि मेरा पूरा शरीर मेरे हाथों और पैरों के बाल एक दिशा में जा रहे थे ये रोंग्टे खड़े होने जैसा नहीं था रोंग्टे खड़े होना यानि एक बाल इस तरफ उठेगा दूसरा उस तरफ उठेगा मैंने देखा कि सारे बाल इस ओर इशारा कर रहे थे और मुझे पता चल गया वहाँ कहीं पानी है और मैं वहाँ पानी ढोड़ने लगा मैं चटान के नीचे एक छोटी सी गुफा में चला गया वहाँ एक छोटी गुफा थी ये गुफा इंसानों के लिए नहीं थी शायद खरगोश और चुहे और वैसे जानवर वहाँ रह सकते हैं वैसी गुफा बस उतनी बड़ी वहाँ थोड़ा सा पानी खटा हो गया था शायद वो खरगोश का पेशाप था या बारिश का पानी था पता नहीं क्या था उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ा मैंने बस उसमें अपना चहरा डाला और पानी के साथ साथ कीचड वगेरा सब कुछ पी गया मैं कुछ देर वहीं बैठा और थोड़ा आराम मिलने के बाद नीचे आ गया मैं ये क्यों बता रहा हूँ क्योंकि जब आपके लिए कुछ वाकई जरूरी होता है जैसे भोजन या पानी तो आप देखेंगे कि शरीर की हर कोशी का तरस्ती है अगर आप देखेंगे कि प्यास सिर्फ आपके मुँ में नहीं है बलकि हर जगह है तो सिर्फ भोजन के साथ ही नहीं बलकि हर तरह की उर्जा के साथ भी ऐसा होता है शरीर की हर कोशी का तरस्ती है ये बहुत महत्वपून है कि आप इसे सही तरीके से प्राप्त करें तो जब भी आपको लगता है कि कोई शक्तिशाली जगा है तो हमेशा बैठते समय पालती लगा कर बैठना बहतर है ऐसे मत बैठिये आप ऐसी चीज आकरशित करेंगे जिसकी आपको ज़रूरत नहीं है प्राप्त प्राप्त